Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. In a party, 5 friends give gifts to each other. Find the total number of gifts. यहाँ पर देखें आप एक party के अंदर 5 friends है, 5 दोस्त हैं जो की एक दूसरे को gift देते हैं. तब देखें यहाँ पर total number of gift बताना है. अब देखें यहाँ पर कितना आपको क्या given है? आपको दिया हुआ है 5 friend. 5 friend give gifts to each other. तो यहाँ पर देखें परती एक बंदा क्या कर रहा है? अपने 4 दोस्तों को gift दे रहा है. क्योंकि यहाँ पर देखें क्योंकि 5 friend है वे एक दूसरे को gift दे रहा है तो अपने आपको तो swim को तो कोई gift नहीं देगा. तो यह क्या कर रहे है कि परती एक बंदा चार बंदों को गिफ्ट दे रहा है So, यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा So, one person have four gift Then, तब हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा Five persons have four into five gifts That is, यहाँ पर कितना हो जाएगे twenty gifts आंसर आपको यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा Hence, total number of gifts is Twenty I hope you understood the explanation Thank you